तो नमस्कार किसान भाइयों, मैं कुलदीप सिंह आपका GOLDEN KISHAN चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है। कम से कम डेढ़ साल हो गए ना पिग फार्म करते हुए और काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। वे खुद से ही अपना फीड बनाते हैं और अपने जानवरों को खिलाकर अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। तो किसान भाइयों, आइए मिलते हैं सर से और पूछते हैं सर, सर का क्या नाम है, सर की ये जगह कौन सी है, क्या अपने वे जानवर को खिला रहे हैं, क्या क्या अपना फीड में मिलाते हैं। तो किसान भाइयों, ये वीडियो बहुत खास होने वाली है। हमारी वीडियो को पूरा देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद। तो नमस्कार सर जी। तो सर जी स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो सर जी, जो किसान भाई आपको हमारे कैमरे की नज़र से देख रहे हैं, इन्हें एक सर जो आपका अपना नाम और अपनी जगह का सर एक बार पता बताइए सर।
नमस नमस्कार कुलदीप साहब, कुलदीप भाई, मैं जो ये एरिया पड़ता है बड़ला कैथवाड़ा गांव पड़ता है और ये गढ़ रोड सिसोली के अबाउट नियर पास में ही पड़ता है।
जी जी। गढ़ रोड सिसोली। जी जी। तो सर आपका शुभ नाम क्या है सर?
आ, मेरा नाम Uttam Kumar है।
Uttam Kumar.
हाँ जी।
तो सर जो आप पिग फार्म कर रहे हैं सर, वो सर कितने दिन से कर रहे हैं सर?
लगभग मुझे डेढ़ साल के आसपास हो गया भाई।
डेढ़ साल के लगभग।
जी।
तो सर आपने कितने जानवरों से अपना फार्म सर स्टार्ट किया था?
मैंने सात फीमेल लेके आया था, एक मेल लेके आया था, तो आठ जानवरों से स्टार्ट किया।
जी जी। आठ जानवर से अपना फार्म स्टार्ट किया था।
जी।
तो सर कैसे आइडिया आया कि मुझे पिग फार्म करना था? और भी बहुत सारे डेयरी फार्म भी था सर, पोल्ट्री भी है, गोट फार्म भी था, तो सर कैसे आइडिया आया कि मुझे एक पिग फार्म ही करना है सर?
उसके भी एक आदमी तो कहना स्टार्टिंग से हमें ऐसा लगा, एक शुरू से ही बचपन से ही एक ये था कि मैंने कहा एक अपना काम करेंगे और अपने काम में ही एक डिसाइड कर रखा था एक पिग फार्म खोलना है।
जी जी सर।
उसके कई कारण भी हो सकते हैं कि एक तो बहुत ने बताया कि गोट का तो पहले कोई इतना पॉपुलर भी नहीं था।
जी।
पिग फार्म का थोड़ा सा ये होता है कि एक तो बल्क में बच्चे देती है।
बल्क में बच्चे देती है, ज़्यादा बच्चे देती है,
हाँ, बच्चे ज़्यादा ज़्यादा बच्चे देती है और इजीली कोई इतना बड़ा काम नहीं है कि बहुत छोटे उसमें काम रख रख हाँ बिल्कुल आराम से आप मेंटेन कर सकते हो उस काम को।
रख रखाव में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। जी सर जी।
और रही बात उसकी, आपको जैसे बता रहे हैं किसी ने शौक किस लिया, थोड़ा बचपन से ही एक हमें थोड़ा सा इस विषय में काम करने के लिए इच्छुक थे मतलब।
जी जी जी। तो सर एक बार किसान भाइयों को अपने फार्म की विजिट करवाइए सर।
चलिए,
तो सर इस केबिन के बारे में बताइए सर, ये जो जानवर है सर ये कितने दिन के जानवर है?
ये कुलदीप भाई जानवर हमारे लगभग दूध से हटाने के बाद ढाई महीने यानी टोटल साढ़े चार महीने के आसपास के जानवर हैं हमारे।
जी। तो सर वेट की बात की जाए तो इन जानवरों में सर फिलहाल क्या वेट है सर?
इनका वेट मैंने जब अभी दो तीन दिन पहले को मतलब लेने वाला आया था जानवर, तो उसका वेट किया था लगभग, मैंने उसका जब वेट किया था लगभग पैंतीस से छत्तीस किलो के आसपास वेट जा रहा।
जी। पैंतीस से छत्तीस किलो, बहुत बढ़िया रेट वेट है सर।
जी।
और सर केबिन की बात की जाए, केबिन का क्या साइज है सर?
केबिन कुलदीप भाई लंबाई जो है इसकी सोलह फीट है और चौड़ाई हमने इसकी आठ फीट रखी थी, लेकिन छः फीट छः इंच आप मान के चलो हमारा थोड़ा सा काम किया तो लगभग साढ़े सात फीट फीट के आसपास चौड़ाई है।
जी। साढ़े सात फुट इसकी चौड़ाई है और सोलह फुट इसकी लंबाई है।
जी। जी।
और सर दीवार की बात की जाए, जैसे आपने नौ इंची की दीवार लगाई लगाई हुई है, मैं बहुत सारे बहुत से फार्म पे सर घूमा भी हूँ, मैं बहुत सारे बहुत सारे फार्म पे विजिट किया सर मैंने, तो सर सब चार चार इंची की दीवार रखते हैं, आपने नौ इंची की पे इतना पैसा वेस्ट क्यों किया सर? क्या कारण रहा सर इसका?
कुलदीप भाई बा होता क्या है कि लगाने को तो हम चार इंच की भी लगा सकते थे, लेकिन कभी कभी क्या होता है जब जानवर बड़ा हो जाता है ना तो वेट ज़्यादा हो जाता है, तो अक्सर क्या होता है पैन की अगर साइज़ बराबर में है तो एक तो जानवर ऊपर उठते हैं, आपस में एक दूसरे से लड़ने की कोशिश करते हैं, तो दीवार में अगर ज़्यादा किया जाए तो टूटने का ज़्यादा खतरा रहता है।
जी। जी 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 जी। जी। दीवार मजबूत ही रखें।
हाँ, तो इसलिए थोड़ा मजबूत, एक बार आपको पैसा तो लगेगा, लेकिन कम से कम अगर आप कम कम करने की इच्छुक हो, अगर एक तो होता है कि आप टेम्परेली काम करना है आपको, लेकिन आप दिल से ही काम करने की इच्छुक हो और चाहते हो कि, कि भविष्य में मुझे इसी फील्ड में आगे बढ़ना है, तो काम जेन्युइन तरीके से लेके चलो, थोड़ा सा मजबूताई से लेके चलो।
हाँ हाँ। जी जी। हाँ तो मजबूताई से के साथ।
ये थोड़ा सा गर्मियों में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है, है ना, हीट वेव चलती है, लू कहते हैं जैसे हम, तो जानवर ऑलरेडी इतना गर्म होता है, वैसे इतनी गर्मी होती है, तो थोड़ा सा हवा के वजह से रहता है, थोड़ा सा हवा फ्लो का बना रहता है, मतलब वेंटिलेशन हाँ निकल जाती है, इसलिए थोड़ा।
हवा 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 जी। जी। अच्छा, आर पार। जी जी। उनकी बात की जाए तो इस केयर में सर ये फीमेल कितने दिन की है सर ये?
ये प्रेग्नेंट फीमेल है, इसमें एक हमारा बोर है लगभग वन वन एट्टी के जी के आसपास समथिंग का है, और ये फीमेल हमारी लगभग मैक्सिमम बीस या पच्चीस दिन के बाद डिलीवरी स्टार्ट कर देगी।
तो सर कैसे पहचान करें, जैसा कोई नया फार्मर है वो कैसे पहचान करेगी भाई हमारी मादा दस से पंद्रह दिन बाद ब्याह जाएगी या बीस दिन बाद ब्याह जाएगी, तो आपने सर कैसे आइडिया लगाया सर ये ब्याह जाएगी?
इसके कई कारण हैं। देखो, जो नया फार्मर होता है उसको थोड़ा सा एक्सपीरियंस तभी मिल पाता है जब वो काम करता है।
जी सर।
एक तो जो डिलीवरी आने का नज़दीक टाइम होता है, जो थन होते हैं इसके, जो निप्पल होते हैं, उस निप्पल में दूध निकल आता है।
जी। दूध निकल आता है।
समझ लीजिए दूध अगर आ गया है तो मैक्सिमम ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर वो डिलीवरी दे देगी।
दो डिलीवरी हो जाएगी।
दूसरा कारण, अगर थोड़ा समय है तो लटकने लगता है उसका, जो एक तरीके से कहता है ना, कई सारी चीज़ें होती हैं, सिम्टम होते हैं, जानवर बार बार उठेगा बैठेगा, तो समझ लीजिए आप नज़दीक का टाइम आ लिया।
जी। इसका बैठेगा।
और नॉर्मली तुम जानते ही हो कि चौदह से एक सौ चौदह से पंद्रह दिन में डिलीवरी हो जाती है। आप अगर आपको मीटिंग का टाइम याद है तो उस हिसाब से आप कैलकुलेशन कर सकते हैं।
जी। जी। और सर मैं देख पा रहा हूँ सर इसका तो ये सर ये first timer sir second timer है?
ये कुलदीप भाई इस टाइम जब अब की बार डिलीवरी इनकी होगी वो थर्ड टाइम इनकी होगी।
अच्छा, तीसरी बार है सर।
हाँ, दो, हाँ ये दो बार उनसे ले चुके हैं, ये थर्ड बार।
तो सर पहले सेकंड टाइमर ने इस माता ने कितने बच्चे दिए थे सर?
जो फर्स्ट टाइमर पहली फार्म फर्स्ट टाइम थी तो मैक्सिमम एवरेज जो आया था हमारे हर जानवर का लगभग सात से आठ बच्चों का आया था।
सात से आठ बच्चों का।
छः बच्चे भी था, लेकिन एवरेज हमारा सात जानवर का पिगलेट का आया था।
सात से आठ जानवरों का आया सर आपका।
हाँ, पिगलेट्स, सात पिगलेट्स का ही आया था। लेकिन जो सेकंड टाइम आया तो वही हमारा रेशियो बढ़ के आ गया नौ क्या समथिंग।
नौ के समथिंग।
हाँ,
तो सर जैसे नौ जानवर दे रही है मादा, यदि हमारा एवरेज नौ जानवरों का भी आता है तो बहुत अच्छा एवरेज है सर।
हाँ बिल्कुल, लेकिन आपको सबसे बड़ी चीज़ है उन बच्चों को डिलीवरी होने के बाद हफ्ते वीकली, मतलब एक वीक एक हफ्ते के अंदर आपको उनकी केयर करके वो थोड़ा सा उनको जितना बचा पाए, उनका उनकी लाइफ जितनी सेव कर पाए, क्योंकि जानवर ऐसा होता है जब ज़्यादा भारी हो जाता है, बैठता है तो दबने का डर रहता है।
जी।
कुछ क्या होता है तो आपस में दांत अगर इनके होते हैं, अगर वो पिगलेट जब पैदा होने के बाद दांत इनके नहीं काटोगे तो ये आपस में लड़के जख्म कर लेते हैं, जिससे इन्फेक्शन का डर रहता है।
जख्म कर लेते हैं।
तो बच्चा जल्दी से इम्यूनिटी पावर इतनी मजबूत नहीं होती जो मरने का ज़्यादा डर रहता है, मतलब से।
जी जी। मरने का डाला।
इसलिए थोड़ा सा आपको केयर रखना पड़ता है हफ्ते से दस दिन तक। एक तो पैदा होने के बाद ही दो से तीन, मतलब मैक्सिमम एक दिन के बाद या दो दिन के बाद आपको दांत टीथ जरूर काट दें, क्योंकि दांत काट देंगे तो जिससे कि जब वो निप्पल से दूध पीते हैं ना अपनी माँ का, हाँ लड़ते हैं आपस में एक दूसरे से, तो वो जख्म कर देते हैं।
जी। तो जख्म जख्म नहीं कर देगा? जी जी जी।
वो सबसे बड़ा फैक्टर होता है इनमें इन्फेक्शन होने का।
जी। और सर मैं गेट की बात की बात करूँ तो सर गेट का क्या साइज़ है सर?
ये गेट सर हमारा ढाई फीट के आसपास तो इसकी ऊंचाई है और लगभग तीन फीट के आसपास चौड़ाई है।
तीन फुट की इसके आस काफ़ी मजबूत गेट है सर। इस केबिन की बात की जाए तो सर केबिन का क्या साइज़ है?
ये केबिन थोड़ा उससे बड़ा हो जाता है, वो हमारे साढ़े सात फुट का था, ये हमारा लगभग आठ साढ़े आठ फुट के आसपास जाता है और लंबाई हो जाती है सोलह फुट के आसपास।
आठ साढ़े आठ। अच्छा लंबा लंबा सर मैं देख पा रहा हूँ आपने सर बहुत अच्छी तरीके से चारों तरफ पर सर पल्ली टांगी हुई है सर।
लंबाई सेम ही है सभी की। हाँ,
तो वो किस पर्पज़ से टांगी हुई है इसका सर मुझे बताइए सर।
ये पल्ली थोड़ा सा मौसम इस टाइम सर्दियों का था, आप ठंड होती है और गांव में देहात में जब देखते हो ज़्यादा ठंड भी होती है,
जी। तो आप जैसे अब गर्मी आने वाली है सर इसे आप तारोगे?
तो ये सबको हटा देंगे तो हवा थोड़ा वेंटिलेशन बढ़ जाएगा और गर्मी का भी थोड़ा आदान प्रदान मतलब निकलना।
हाँ। तो सर वहाँ के बेस की बात की जाए तो वहाँ का क्या साइज़ है और आगे आपने फ्रंट में सर क्या साइज़ लिया है?
पीछे का हमारा नौ फुट जाती है पीछे की लेंथ, और लगभग आगे का जो हमारा ये पूरा सेट का जो आगे की जो हमारी ऊंचाई आती है लगभग आठ फीट के आठ साढ़े सात, हाँ जी एक फुट का ढलान पूरा।
जी। जी। आठ फीट तो एक फुट का पूरा ढलान है सर। एक फुट का ढलान।
और ये हमने हवादार वैसे बनाया हुआ है जिससे कि थोड़ा गर्मियों में, क्योंकि लंबे सर्दी का सीज़न तो मैक्सिमम एक से डेढ़ महीने का होता है, लेकिन गर्मी का सीज़न थोड़ा लंबा खिंचता है, तो हवा की ज़्यादा सख्त ज़रूरत होती है गर्मियों में।
जी जी। जी जी। तो इन बच्चों की बात की जाए तो इन बच्चों के ये सर कितने दिन के बच्चे हैं और ये सर ये क्या मादाओं के बच्चे हैं सर ये?
ये ये दो मादा मादाओं के बच्चे हैं, जिसमें हमारी फर्स्ट टाइमर है एक तो, और एक आपकी आपकी थर्ड टाइमर है हमारी।
जी। अच्छा ये थर्ड टाइम हो रहा है।
थर्ड टाइमर है उसके नौ बच्चे हैं, और जो सेकंड फर्स्ट टाइमर है हमारे उसके सात बच्चे हैं, और बाकी आपके सामने है ही है जो भी है।
सात बच्चे। तो टोटल टोटल कितने बच्चे हो गए सर ये?
ये एक के नौ बच्चे हैं और एक के सात बच्चे हैं, तो लगभग सोलह बच्चे हो जाते हैं।
सत्तर। हाँ।
और ये बच्चे लगभग चौदह से पंद्रह दिन के।
चौदह से पंद्रह दिन के।
जी।
बड़े चंचल है और काफ़ी घूम रहे हैं सर। सर इसकी बात जैसे ये मैं देख पा रहा हूँ सर।
अच्छा।
सर इस खोर की क्या चौड़ाई है और क्या सर इसकी गहराई है सर?
ये चौड़ाई कुलदीप भाई, ये चौड़ाई हमने इसकी लगभग एक फुट के आसपास रखी थी, लेकिन ये नौ, साढ़े नौ, दस इंच के आसपास इसकी चौड़ाई है और गहराई लगभग छः फुट के आसपास, छः से, सॉरी, छः इंच के आसपास है।
जी जी। छः छः इंच के आसपास।
हाँ और यही हमने रखी थी थोड़ा सा वेस्टेज खाने पे चलाने के लिए, लेकिन वेस्टेज का फिर हमें प्लान हमने बदला तो केवल ड्राई फ़ीड पे ही चलाया।
ड्राई फ़ीड पे चला है।
हाँ ड्राई फ़ीड के कारण ही ज़्यादा बीमारियाँ भी कम आती हैं, काफ़ी सारी चीज़ें हैं।
तो सर आपने वेस्टेज क्यों नहीं खिलाया? जैसे ड्राई फ्रूट वेस्टेज तो सस्ता आता है, कोई फार्मर कहता है कि भाई बहुत सस्ता है, वेस्टेज खवाना चाहिए। आपने अपना फार्म ड्राई फ्रूट पे ही क्यों रखा सर?
वेस्ट, वेस्टेज हालाँकि सस्ता पड़ता है, लेकिन वेस्टेज में दरअसल नया फार्मर होता है ना, थोड़ा उसको नॉलेज भी नहीं हो पाती इतनी।
जी जी।
और नॉलेज ना होने के कारण तो जानवर बीमार होता है तो हताश हो जाता है। अगर इस तरह की प्रॉब्लम तुम्हारे सामने स्टार्टिंग में फेस होने लगे तो आदमी इंसान हताश हो जाता है,
बीमारियों का भी आदान प्रदान सर ज़्यादा होता है।
ज़्यादा होता है, क्योंकि वेस्टेज पता नहीं कब कब का हो, किस एक तो अपने आपके सामने लाया हुआ तो ज़्यादा बेहतर होता है, लेकिन
जी जी। एक तो आप नए फार्मर हो, ऊपर से सब चीज़ बीमारियों का आदान प्रदान होगा।
सब हाँ तो ये चीज़ होती तो हालाँकि फ़ीड पे कम मार्जिन आता थोड़ा, लेकिन सेफ़ जानवर भी सेफ़ रहता है और बढ़िया शाइनिंग होते हैं।
जी। सर इस मादा की बात की जाए तो इस मादा ने सर कितने बच्चे देते सर?
ये मादा ये मादा, मादिन हमारी स्टार्टिंग से ही, जब हम न्यू फार्म फार्म में स्टार्ट किया था, इसने स्टार्टिंग में भी बारह बच्चे दिए थे और थर्ड टाइम सेकंड टाइम इसने चौदह बच्चे दिए और इस बार भी बारह बच्चे दिए थे।
बारह बच्चे थे। जी। बारह बच्चे थे।
सबसे बेहतर मादा ना हमारी जानवर मतलब एक हाँ सबसे बढ़िया नस्ल भी मानो और सबसे बढ़िया अच्छा वो रहा इसका।
बा सबसे बढ़िया ग्रो ग्रो सर लेंथ भी सर काफ़ी अच्छी है।
हाँ लेंथ भी अच्छी है और मैं नहीं मानता हूँ, ये मान के चलो आप हाँ ये जैसी आप इसे इनको टाइम से पहले हटाओगे तो क्रॉस भी बहुत जल्दी हो जाती है।
बारह बच्चों का एवरेज सर बहुत बड़ा एवरेज है। जी। ये सर ये प्रेग्नेंट फीमेल है सर ये?
ये सारी प्रेग्नेंट है, हमारी फीमेल है, फ़र्स्ट टाइमर है और ये
लगभग कितने दिन की सर ये?
ये अभी लगभग किसी के में एक महीना है, किसी के में मतलब डेढ़ महीना है, लगभग एक से डेढ़ महीना लगभग सभी में।
अच्छा डिलीवरी होने में। जी। इस मादा ने सर कितने बच्चे दिए थे?
इस मादिन ने आठ बच्चे दिए थे जी और आठ के आठ के आपके सामने ही है।
जी। अच्छा अच्छा।
ये भी लगभग पंद्रह से पंद्रह सोलह दिन मतलब सेम टाइम से एक दो दिन का ही डिफरेंस है।
सर ये फर्स्ट टाइमर सर सेकंड?
नहीं, ये थर्ड टाइमर है हाँ जी।
अच्छा थर्ड टाइमर है ये। जी। आठ का आठ का रेशो भी बहुत अच्छा है।
हाँ आठ का रेशो भी बेहतर होता है, जितने आप ज़्यादा जान बच्चे फीमेल ज़्यादा देगी।
जी। सर गैलरी की बात की जाए तो गैलरी का क्या साइज़ है सर?
ये गैलरी हमारी लगभग चार फीट के आसपास की है और
और सर जो जो आपने साइड में नाली बनाई हुई है ये सर कितने इंच गहरी है और
ये जो हमने साइड में नाली बनाई हुई है,
जी।
इसकी गहराई तो लगभग छः इंच के आसपास है और चौड़ाई लगभग दस इंच के आसपास है।
जी। दस इंच। और सारा जो वेस्टेज सर जाता है ये कहाँ जाता है सर ये?
वेस्टेज जाने के एक तो हमने इधर तालाब खुदवाया हुआ, दूसरा एक दूसरी साइड में हमारा ये ये जो आप जाते हैं फार्म के बाहर निकलते गेट के सामने नाला है, तो उस तरफ भी हमारा वेस्टेज जितना भी इसका ड्रेनेज सिस्टम है सारा नाले में भी निकल निकल जाता है।
जी जी। जी जी। जी जी। और सर इस केबिन की बात की जाए, जैसे मैं देख रहा हूँ धूप में काफ़ी मस्त है जब आराम से लौटे हुए सर इसका क्या साइज़ है केबिन का?
ये केबिन हमारा छत्तीस फीट तो इसकी चौड़ाई है, मतलब सॉरी लंबाई है, और अट्ठारह फीट के आसपास इसकी चौड़ाई है।
जी। तो दो ये दो केबिन जो सर आपने बनाए हैं ये सर फैटनेस पर्पज से बनाए हैं सर ये?
ये हाँ, इसमें हम इस फैटनर का ही इसको रखेंगे, फैटनर के फैटनर के लिए हमने इसका निर्माण किया गया। और बराबर वाला अभी अभी निर्माणाधीन है, उसके लिए हम थोड़ा जैसे आपका ब्रीडर होते हैं तो उसके दो पार्टीशन करेंगे, ब्रीडर के लिए और एक अपना ग्रोवर के लिए।
जी। जी। तो ये सर ये फ़ीड है सर, ये आप ये खुद तैयार करते हो सर कैसे?
हाँ, ये हम खुद तैयार करते हैं अपने फार्म पे ही।
तो इसमें सर क्या क्या मिलाते हो सर इसमें?
इसमें एक फार्मूला होता है इनका, जो अपना एक बनाने का फार्मूला होता है, हाँ रेशो होता है उसके हिसाब से।
रे, रेशो होता है सर कितने कितने ग्राम?
हाँ, जैसे हमें अगर इसका फीड तैयार करना है तो डीओसी होती है, एक सोया डीओसी बोलते हैं इसको।
जी सौ डी सी जी सर।
हाँ, और उसमें राइस पॉलिश भी होती है, मक्का होती है, मेज बोलते हैं इसे, और आपका चावल जो किनकी होती है, जिस किनकी बोलते हैं हम, चावल बोल दीजिए या किनकी बोल दीजिए, उसका भी रेशो होता है इसके अंदर।
जी। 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 जी राइस इसी पॉलिश होती है।
हाँ हाँ जी। और आपका एक आता है चोकर बोल दो, या फिर आप एक आता है डी ओ आर बी।
डी और भी।
जी, डी ओ आर बी होता है एक तरीके से ऑयल बेस होता है और राइस पॉलिश का ही तरह, तो उसका रेशो होता है।
जी जी जी।
और बाकी
सबको मिलाकर मिलर मिक्सचर वगैरह मिलाकर सर?
हाँ, मिनरल मिक्सचर मिला के प्री मिक्स वगैरह डाल के तो ये सब तैयार किया जाता है।
तो आप यानी कि कंपनी का फ़ीड ना खिलाकर अपना फ़ीड खिलाते हो सर?
हाँ, कंपनी का फीड भी होता है, लेकिन मुझे ज़्यादा बेहतर लगा कि अपना फीड ज़्यादा तैयार, हाँ उसमें हमें पता होता है कि हमने क्या मिलाया हुआ, कितने परसेंट मिलाया हुआ।
अपना फ़ीड जी जी।
कंपनी के फीड में कुछ नहीं है, अब अब लिखा होता कि, कि क्या किस तरह का कितना है।
जी जी।
एक तरीके से अपना ज़्यादा लोग ट्रस्ट करते हैं और अपने हाथ से बना हुआ है और सस्ता ही पड़ता है।
और दो रुपये सस्ता ही पड़ता है।
सबसे बड़ी बात है सस्ता पड़ता है, क्योंकि सस्ता ही मेन चीज़ है इसमें। जितना आप पैसे बचा पाएंगे उतना ही आप प्रॉफिट ले पाएंगे।
सर कुल मिला के सर ये कैसा बिजनेस है, जैसे कोई नया फार्मर है इन्हें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए?
देखिए, नया फार्मर में अगर पेशेंस धैर्य है करने का तो तो इस, इस तरफ बढ़े।
जी। जी।
अगर धैर्य का मतलब ये होता है कि ऐसा नहीं है कि अब आप अब आज ही स्टार्ट किया तो आपको अर्निंग स्टार्ट हो गई आज से ही।
तो जी सर।
थोड़ा समय लगता है, टाइम लगता है, लेकिन समय भी देना पड़ता है, तो अर्निंग भी स्टार्ट होती है।
जी।
तो मैं तो चाहूँगा अगर जिस अगर किसी की इच्छा है तो पूरा अपना पहले रिसर्च करे उस विषय में, देखे, उसके बाद ही कदम आगे बढ़ाए।
सर जैसे नया फार्मर है तो इन्हें सर किन किन बातों का सर ध्यान रखना चाहिए, एक बार ये बताइए सर हमारे किसान भाइयों को।
मेनली हमारे जो हमारे क्या जो भी नया फार्मर होगा उससे मेनली फार्मर को मेन चीज़ है साफ़ सफाई।
साफ सफाई।
साफ़ सफाई सबसे पहले व्यवस्था हो अपने फार्म पे, क्योंकि साफ़ सफाई होगी तो जानवरों में कम बीमारी आएगी और कम बीमारी आने के कारण उसको जितने जानवर उसके सेफ रहेंगे उससे ज़्यादा मुनाफा भी हुआ।
जी। मुनाफा भी हो।
हाँ, मेन चीज़ तो ये है। और बाकी फीड का रहा, फीड जैसा उसे जैसे मतलब मार्जिन अगर एक्स्ट्रा लेना है, कम लेना है, तो उस हिसाब से धीरे धीरे नॉलेज होती है तो फार्मर समझ जाता है अपने आप।
जी। तो सर जैसे मार्केट रेट की बात की जाए तो सर मार्केट में आजकल क्या रेट चल रहा है सर कटिंग का?
कटिंग का रेट तो कोई फिक्स नहीं होता, मैं बताऊं आपसे।
जी।
लोकल के जो रेट होते हैं, कोई 130 भी ले रहा है, 140 भी ले रहा है, ठीक है जी।
जी।
तो ये ऐसा कोई फिक्स नहीं होता, लेकिन नॉर्मली मान के चलो 140 के आसपास हमारा आराम से निकल जाता है, आराम से निकल जाता है।
आराम से निकल जाता। तो सर आपने जो स्ट्रक्चर सर ये बनाया था, इसमें टोटल कितने रुपए का सर आपका खर्चा आया था सर?
स्ट्रक्चर बनाने में लगभग हमारा जो हमने ये बनाया है पूरा, क्योंकि थोड़ा जंगल का एरिया है, थोड़ा हमने मजबूत दीवारें बनाई और आरसीसी के पिलर दिए हैं और बीम वगैरह डलवाए हैं इसमें, तो थोड़ा ज़्यादा लग गया। लेकिन यह है कि मजबूताई के लिए करना ही पड़ता है इतना कुछ। लगभग हमारा छः से साढ़े छः लाख रुपए हमारा स्ट्रक्चर खड़ा करने में लग गया।
जी। और सर आप कितने रुपए के सर जानवर लेकर आए थे सर?
जानवर हमारे लगभग एट्टी फाइव थाउजेंड के जानवर थे, जो इसमें आठ जानवर थे हमारे।
जी। तो सर आप प्रेग्नेंट फीमेल लेकर आए थे सर या क्या लेकर आए थे सर, या गिल्ट लेकर आए थे सर आप?
हम गिल्टी लेकर आए थे, प्रेग्नेंट तो हमने यहीं पे कराई आके, क्योंकि हम पैंसठ सत्तर किलो के आसपास जानवर लेके आए उठा के, तो उन्हीं को अपने फार्मर पे आके मैटिंग कराई और उन्हीं से आगे काम बढ़ाया।
जी। तो सर अब सर सेल की बात की जाए तो अब आप अभी तक आपने कोई जानवर सेल किया है कैसे सर?
हाँ, मैंने कहा करे लगभग मान के चलिएगा आप फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स जानवर मैंने सेल भी कर सेल आउट भी कर दिए हैं। उसमें
लगभग कितने रुपए का आपने जानवर सर सेल कर कर चुके हो आप लोग?
वो मेरे हिसाब से जो मैंने अनुमान लगाया तो मैंने two eight two eight two यानी दो लाख बयासी हज़ार के समथिंग जानवर मैंने बेच दिए।
और करंट में सर आपके पास आप कितने जानवर है सर?
इस टाइम मेरे पास छोटे बड़े मिला के तो लगभग सत्तर अस्सी के आसपास जानवर हुए।
और सर प्रेग्नेंट फीमेल की बात की जाए तो कितनी है सर?
प्रेग्नेंट फीमेल मेरी सोलह थी, सोलह में से छः की डिलीवरी हो चुकी है और लगभग हाँ दस हैं, लेकिन उसमें दो को थोड़ा सा मिसकरेज हो गया, तो लगभग आठ जानवर मेरे अभी भी हैं।
दस अब भी है सर। जी। जी, आठ का जानवर है। जैसे सर कोई नया किसान है तो इन्हें कौन कौन सी बीमारियों का सर फेस करना पड़ता है, एक बार हमारे किसान भाइयों को बताइए, कौन कौन सी इसमें बीमारी आती है, किन किन चीज़ का ध्यान रखना चाहिए सर?
देखिए, अगर नया फार्मर होता है तो प्रॉब्लमें भी बहुत सारी होती हैं
जी।
और प्रॉब्लम में होंगे तो आदमी का समाधान भी होता है, लेकिन ज़्यादातर फार्मर अगर एक कहते हैं ना वेस्टेज पे यूज़ कर रहा है, अपने फार्म में यूज़ कर रहा है, तो ज़्यादा चांसेस होते हैं।
जी। जी।
और मेनली इनमें ज़्यादातर वो खाना छोड़ देना, बुखार होना, बहुत सारी बीमारियां हैं, ज़्यादातर जो बुखार का ही ज़्यादा सिम्टम होता है।
बुखार का।
हाँ, उसी को ध्यान में रखना होता है। और बाकी तो दस तो चलता ही रहता है, कभी लूज मोशन टाइप का हुआ इस तरह वो चलता ही रहता है।
जी।
लेकिन ये अगर आप ड्राई फीड पे यूज़ कर रहे हैं तो बहुत कम से कम मैं जो मानता हूँ जो आपको ना के बराबर ही फेस करनी होती है प्रॉब्लम।
जी। सर जैसे मादा की डिलीवरी होने वाली है तो जैसा कोई नया किसान है अपना काम अपने इसने काम अपना स्टार्ट किया है तो इन्हें किन किन बातों का सर ध्यान रखना चाहिए?
देखिए, अगर जिस आपको लगता है कि मेरी, अगर आपको मैटिंग का टाइम याद है
जी।
तो आप मैटिंग टाइम से ये मान के चलिएगा लगभग 115 से 16 दिन में डिलीवरी हो जाती है।
हो जाती है।
अगर आपको वो टाइम याद है तो तो बेस्ट है।
जी।
आपको 15 से 20 दिन पहले उसको जितनी भी आपकी प्रेग्नेंट मादिन है उनको अलग अलग कर दें।
अलग अलग कर दें।
बेनिफिट ये होता है अलग अलग करने से कि एक तो उठने बैठने में कि दूसरे के लड़ने उड़ने खाने वाने के टाइम पे एक दूसरे को लड़ नहीं पाएंगे तो चोट नहीं पहुंचा पाएंगी।
जी। जी जी।
और डिलीवरी हो जाएगी तो दस पंद्रह दिन पहले जिस जानवर जिस पेन में रहेगा तो थोड़ा महरूम भी हो जाता है, पहचान भी हो जाती है उसे, तो आराम से ब्याह जाता है मतलब एक तरीके से।
जी। किया जाता है। एक फीड कॉस्ट है आपकी, जो फीड की कॉस्ट सर क्या रुपये पड़ रही है सर, जो अपना फीड बना रहे हो सर?
अगर हम अपना फीड बनाते हैं तो मान के चलिएगा लगभग बाईस से तेईस रुपये के समथिंग किलो के आसपास पड़ जाता है।
पड़ जाता है।
उसमें थोड़ा बहुत अप डाउन होता रहता है क्योंकि मेनली इसमें यूज़ होता है सोया डीओसी, उसका रेट थोड़ा अप डाउन होता रहता है।
जी। जी।
अब डाउन तो बहुत ही कम होता है, अब ज़्यादा होता था।
जी जी।
लेकिन फिर भी अगर आप बाहर का फीड मंगाते हैं या किसी कंपनी का फीड मंगाते हैं उससे बेहतर क्वालिटी होती है और उससे सस्ता भी होता है।
सर जैसे अपना फीड खिला रहे हैं हम, एक जानवर पैदा होने के कितने दिन तक दिन बाद सर वो सौ के जी का हो जाता है?
देखिए, ये कहने को तो लोग कहते रहते हैं छः महीने में होता है, सात महीने में होता है। अगर आप सही, ऐसा नहीं है कि हो भी जाता है, लेकिन ये कि सात से आठ महीने आसपास सौ के जी हो जाता है, लेकिन ये सभी नहीं होते। उसमें कुछ जानवर की ग्रोथ अच्छी होती है, कुछ की थोड़ा लेजी टाइप की होती है, और वो लेजी टाइप की होती है तो वो लगभग दस महीने भी खा ले जाता है।
जी जी। जी जी।
और बाकी डिपेंड करता है आपके फीड पे, फिश फीड किस क्वालिटी का है।
फीड पे क्वालिटी क्या है?
तो नॉर्मली मान के चलेगा पैदा होने के, या मान लीजिए जब आप दूध से हटाते हैं, दूध से हटाने के लगभग मान के चलेगा लगभग साढ़े पाँच छः महीने के आसपास सौ के जी का हो जाता है।
जी। सर जैसे छोटे बच्चे हैं, पैदा होने के कितने दिन बाद सर इन्हें वैक्सीनेशन कर देना चाहिए सर?
देखिए, पहले तो वैक्सीनेशन अलग तरीके की भी होती है। वैक्सीन एक तो वैक्सीनेशन होती है टीकाकरण। टीकाकरण हम कुछ जानवर तो ऐसे हैं जो वैक्सीन लगभग चालीस से पैंतालीस किलो का हो जाए तब होते हैं, लेकिन मेनली दवाइयाँ जो स्टार्टिंग पिगलेट होते हैं जब डिलीवरी होती है, डिलीवरी होने के बाद उन्हें स्टार्टिंग में ही आयरन का इंजेक्शन दिया जाता है, क्योंकि आयरन सूरी के बच्चों में कम होता है उस टाइम।
जी। तो सर ये तीन दिन बाद देते हो सर, चार दिन बाद देते हो?
मैम डिलीवरी जिस दिन डिलीवरी होती है उसके फोर डेज़ हम लगभग one M L M L M आपका आयरन हाँ one one M L M आपका आयरन और एक एम एल ट्राइबीवेट का यूज़ करते हैं।
पर पिगलेट? तो आयरन कौन सा लगा, इन्फ्रान लगाते हो सर कौन सा?
इन्फ्रॉन ही लगाते हैं, इन्फ्रॉन ही ज़्यादा बेस्ट है इन इन जानवरों में देखा है मैंने।
तो सर एक बात बताइए, जैसे हम अपने जो छोटे बच्चे हैं इन्हें कितने केजी पे सर इन्हें खस्सी करते हैं सर?
देखिए केजी का हिसाब नहीं होता, लेकिन नॉर्मली बीस दिन के बाद डिलीवरी के, आफ्टर डिलीवरी के बाद बीस से पच्चीस दिन के बाद आप इनको कभी भी कर सकते हैं। वैसे ज़्यादा बेहतर होगा अगर एक महीने के आसपास कर लें तो ज़्यादा बेहतर होगा।
कभी कर सकते जी। और सर जैसे आप जैसे माता से बच्चों को कितने दिन तक दूध पिलाते हो सर आप माता का?
फ़र्क करता है, लेकिन नॉर्मल ज़्यादा से ज़्यादा पैंतीस से चालीस दिन, लेकिन ज़्यादा डिपेंड करता है किसी बच्चे, किसी मादिन के बच्चे ज़्यादा जल्दी ग्रोथ करते हैं, जल्दी फीड पकड़ लेते हैं तो महीना भर भी हो जाता है, नहीं तो नॉर्मली पैंतीस से चालीस दिन के आसपास हटा देते हैं।
जी। देते।